दोस्तों, बात करने जा रहा हूं भारत और चीन के बढ़ते व्यापारिक संबंध की। जी हां, भारत और व्यापार के व्यापारिक संबंध चुपचाप शांति से काफी जबरदस्त विकास की है। लद्दाख में जो हमारी युद्ध सी स्थिति हुई, झड़प हुई दोनों के फौजों के बीच में, 20 भारतीय सैनिक मारे गए और चीन के 4 मारे गए। हालांकि भारत का कहना है कि बहुत ज़्यादा मारे गए हैं चीन के सैनिक भी। और पैंडेमिक होने के बावजूद भी 2020 और 2021 में ज़बरदस्त इजाफा हुआ है। आंकड़े मैं दूंगा और ये इजाफा मुख्य रूप से दोनों के इंपोर्ट एक्सपोर्ट के कारण हुआ। हालांकि चीन से इंपोर्ट बहुत ही ज़्यादा मात्रा में हुआ है और भारत से जो एक्सपोर्ट हुआ है वह काफ़ी सीमित है। भारत और चीन के बीच व्यापार बासठ दशमलव सात प्रतिशत बढ़े और यह बढ़त, जहां तक चीन की बात है, दूसरे देशों की तुलना में सबसे अधिक है। जी हां, और यह बढ़ के सत्तावन दशमलव चार बिलियन डॉलर हो गया। यह लेन देन व्यापार 2020 में चौवालीस दशमलव सात बिलियन डॉलर था। अंतर भी देख लें, जो हम एक्सपोर्ट करते हैं वह केवल चौदह दशमलव सात बिलियन डॉलर है, जबकि इंपोर्ट बयालीस दशमलव छह पहुंच गया। यह भारी अंतर खासकर उस उपकरणों के कारण हुआ है जिसे भारत की जरूरत थी। बारह हजार, माफ कीजिएगा, छब्बीस हजार वेंटिलेटर्स और पंद्रह हजार ऑक्सीजन जनरेटर्स खरीदा। यह इसके अलावा है जिसमें उसने बहुत सारे दूसरे medical equipments and huge amount of basic industrial equipments लेना पड़ा, इंडस्ट्रियल मशीन्स, टेलीफोनी इक्विपमेंट वगैरह वगैरह लेना पड़ा। और भारत का एक्सपोर्ट जहां तक है वो आयरन और कुछ हद तक कोयले का भी और दूसरे तरह के बेसिक चीज़ों का एक्सपोर्ट किया गया जिसे चीन की जरूरत पड़ती है। और कुल मिलाकर देखें तो जो बायलैटरल डेवलपमेंट हुआ है दोनों के बीच में वह सत्तर प्रतिशत बढ़ा है दो हज़ार उन्नीस बीस के तुलना में इक्कीस में आके। हालांकि अब कोरोना वायरस की कमी होने के बाद, बाद उसके रुकने के बाद इसमें कुछ रुकावट सी आई है।
बीबीसी का भी यह रिपोर्ट है, बीबीसी ने भी इसमें कहा है और उसने यहाँ तक भी कहा है कि यूएसए जो यूरोपियन यूनियन का सबसे बड़ा पार्टनर होता था, अब वह नंबर टू पे चला गया है। नंबर थ्री पे यूएई है और पहला स्थान चीन का आ गया। चीन केवल भारत के साथ ही नहीं, पूरे यूरोपियन यूनियन और दूसरे देशों के साथ भी इसका व्यापारिक संबंध बढ़ा है, जहाँ चीन का एक्सपोर्ट भारी मात्रा में बढ़ा है। वक्त वक्त की बात है, गलवान वैली के बाद से भारत ने वहाँ के करीब 200 से अधिक ऐप थे, नेट पे, व्हाट्सएप पे, उसको बंद कर दिया। टिकटॉक, वीचैट, बीबो। भारतीय जनता काफी खुश हुई थी कि चीन इससे डर गया है, कि चीन के व्यापार को घट जाएगा, चीन को घाटा होगा और चीन वहाँ पे रुक जाएगा, अपनी हार मानने की कोशिश करेगा। हालाँकि चीनी सैनिक अभी भी वहीं बैठे पड़े हैं। आपको उदाहरण के लिए बताऊँ कि ऑस्ट्रेलिया ने जब काफी बातें शुरू की, हंगामा शुरू किया अमेरिका के साथ, कहा कि हांगकांग में चीन ह्यूमन राइट्स का वायलेशन कर रहा है, तो चीन ने वहाँ से कोयले का इंपोर्ट बंद कर दिया। आपको पता होगा ऑस्ट्रेलिया विश्व का सबसे बड़ा कोयले का एक्सपोर्टर है और जब भारत ने इस क्लाइमेट वर्ल्ड क्लाइमेट मीटिंग में जब सी ओ पी ट्वेंटी सिक्स से भाग लिया था, उसने यह कहा कि कोयले को खत्म करने की बात ना कहा जाए, कोयले के यूज को कम किया जाए। तो इसका सपोर्ट किसने किया? चीन ने और ऑस्ट्रेलिया ने किया। खैर, तो मैं यह कह रहा था कि उसने ऑस्ट्रेलिया से बिल्कुल बंद कर दिया। उसको घाटा जरूर हुआ क्योंकि दूसरे जगहों से लेना पड़ा और दूर से लेना पड़ा, लेकिन चीन को इसकी कतई चिंता नहीं है। वह आत्मनिर्भरता की बात जहाँ तक है, आत्मसम्मान की बात है, देश के सार्वभौमिकता की बात है, उससे वह बेलाग, उससे अलग नहीं हो सकता है। जहाँ तक फॉरेन इन्वेस्टमेंट की बात है India में 2020 में कुल अंठावन बिलियन थे, हालाँकि इसमें चीन का रोल कम रहा है, दो दशमलव एक सात बिलियन डॉलर ही रहे। डॉक्टर फैजल जो इकोनॉमिक एक्सपर्ट हैं कहते हैं कि नहीं, एफडीआई से घबराने की बात नहीं है, इससे मदद मिलता है हमें सेल्फ सफिशिएंसी में। साथ साथ यदि मैन्युफैक्चरिंग बढ़े, जो कि भारत का घट रहा है एक्चुअली, और मैन्युफैक्चरिंग कहते स्मॉल एंड मीडियम एंटरप्राइजेज में, एसएमई में, वह बिग एंटरप्राइजेस की बात नहीं कर रहे हैं, जहाँ कि हम बहुत पीछे हैं और चीन बहुत आगे है। चलिए, जहाँ तक बात है इस गैप की, आप अंदाजा लगा चुके होंगे चीन और भारत के व्यापार के बीच में, इंपोर्ट एंड एक्सपोर्ट के बीच में, इसमें मैं डिटेल में नहीं जाऊँगा। इतना ही आपको एक सूचना और दे दूँ कि एस फोर्टी मिसाइल्स जो रशिया का है, काफी powerful surface to air missile है, डिफेंस के लिए बहुत बढ़िया है।
उसको भारत और रूस ने हरी झंडी दे दी है। जहाँ रूस चीन के साथ मिलके अमेरिका के मुकाबला करने को तैयार है आर्थिक रूप से, मिलिट्री रूप से, वहीं पर ये चीन भारत के साथ आर्थिक गतिविधियाँ बढ़ा रहा है और रूस भी अपना military equipment, advanced weapons Bharat को बेच रहा है। समझने की ज़रूरत है, पूंजी की ज़रूरत है। भारत, पाकिस्तान, चीन, अमेरिका की ज़रूरत नहीं है। भारत जहाँ कोयले का एक्सपोर्ट कर रहा है, वहीं इंपोर्ट भी कर रहा है। जहाँ एक्सपोर्ट करने वाले पूंजीपति उनको फायदा हो रहा है, वहीं इंपोर्ट करने वाले पूंजीपति वहाँ भी फायदा हो रहा है और जीडीपी बढ़ रहा है। जहाँ तक भारत में रोजगार की बात है, यहाँ होता तो रोजगार मिलता, लोगों का जीडीपी पीपीपी बढ़ता, जी नहीं, वह घट रहा है। धन्यवाद।